बचपन में एक कहानी पढ़ा करते डाकू खड़ग सिंह की। डाकू खड़ग सिंह ने एक बीमार आदमी का भेष बना के एक घुड़सवार को लूट लिया था। घुड़सवार ने दया करके उस खड़ग सिंह के रूप में जो मरीज बना सड़क पर तड़फ रहा था, उसको अपने घोड़े पर बैठा लिया था। और जैसे ही खड़ग सिंह घोड़े पर बैठा, उसने लगाम को झटका मारा और अपनी पसंद के उस घोड़े को लेके भाग गया। घुड़सवार ने पीछे से आवाज़ लगाई, अरे भाई तू जो भी है घोड़ा भले ही ले जा, पर यह बात किसी को बताना मत। अगर तू ये बात सबको बता देगा ना, तो दुनिया में कोई बीमार आदमी की मदद नहीं करेगा, उसे तड़फता हुआ ही छोड़कर चला जाएगा। इसी तरह की घटना एक ताज़ा ताज़ा हुई है। किसी दलित भाई ने जो safai का काम करता था, अपनी पत्नी को पढ़ाया लिखाया और अपनी मेहनत की कमाई से उसे कोचिंग करवाई। और जैसे ही वो पत्नी चयनित हुई और sdm की कुर्सी पर आकर बैठी, तो उसे लगा कि अब उसके पति का स्टैंडर्ड बहुत कम है। हालांकि बच्चे हैं, उसके बावजूद भी वो भद्र महिला उनसे तलाक लेना चाहती है। क्या समय आ गया है जिसने अपनी खून पसीने की कमाई को अपनी पत्नी पर लगाया और वहीं से इस तरह का दगा मिला। क्या मायने हैं इसके? ये हमारे समाज के गिरावट की हद है। और उससे भी बड़ी समस्या ये है कि अब कोई भी अपनी पत्नी को बहुत सारा प्यार दुलार देकर उसे पढ़ाई के लिए प्रोत्साहित करने से पहले चार बार सोचेगा। मैं तो कहता हूं, अगर उस महिला को ऐसा करना ही था तो कम से कम ये बात जग जाहिर तो ना होती, कोई और तरीका अपना लेती, कुछ भी करती, पर उसने बहुत सारी लड़कियों का, बहुत सारी महिलाओं का भविष्य का दरवाज़ा बंद कर दिया है। ऐसा गिरा हुआ काम करने से पहले पचास बार इंसान को सोचना चाहिए। हाँ, ये ज़रूर है, आज के ज़माने में जो अच्छे लोग हैं वो अच्छाई करते हैं, पर उनके साथ जब बुरा होता है ना, मैं तो कहूँगा उन्हें बताना नहीं चाहिए। अगर ऐसा किया तो सबको पता लग जाएगा कि हमारे समाज में गिरावट इतनी है कि अच्छाई का जवाब भी बुराई से देते हैं। आप क्या सोचते हो, अच्छे लोगों के साथ बुरा होता ही नहीं है? खूब होता है, और यही समाज करता है, और इतना ज़्यादा करता है कि अच्छा इंसान अगर बताने लगे तो लोग अच्छा ही करना छोड़ देंगे। मेरा नम्र निवेदन है, कहीं कुछ इस तरह का ऊंच नीच का काम हो, उसे अगर मीडिया न उछाले तो बड़ी मेहरबानी होगी। पर सोशल मीडिया का कमाल देखिए, छोटा बड़ा सब इसी बात पर जुटे हुए हैं कि SDM ने अपने safai krmchari पति को तलाक दिया। अरे इस बात को, जो हुआ वो तो बहुत बुरा है, पर इसको फैलाओ तो मत। क्यों आप समाज का नुकसान करने लग रहे हैं? एक पत्रकार का, संवाददाता का, रिपोर्टर का, प्रेस मीडिया के आदमी का, चाहे किसी भी स्थिति में हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया में हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक में हो, इतना दायित्व उसका बनता है कि गंदी चीज़ों को, bekar चीज़ों को, घटिया चीज़ों को और जो निम्न स्तर के कर्म हैं उनको इतना हाईलाइट न करें। आप देख रहे हो, लोग गांव में कैमरा लिए घूम रहे हैं, किसी का घर उजड़ रहा है उसको हाईलाइट कर रहे हैं, किसी का मारपीट का मामला है, किसी बुजुर्ग के साथ ज्यादती हो रही है और उनके घरों में घुस घुस कर और उस गंदगी में बार बार डंडियाँ डाल के उसे उछाल रहे हैं और समाज में बुराई का प्रचार इस हद तक कर रहे हैं कि कई बार तो लगता है जैसे इस दुनिया में अच्छा कुछ हो ही नहीं रहा, जबकि सच्चाई ये है कि दुनिया अच्छे लोगों की वजह से चलती है। उस भाई की उस भाई की कितनी प्रशंसा की जाए जिसने safai krmchari होते हुए अपनी वाइफ को sdm के पद तक पहुंचाया। मैं सैल्यूट करता हूं उसकी डेडिकेशन को, उसके प्यार को, उसके समर्पण को और उसकी हिम्मत को। बहुत बहुत धन्यवाद।